नमस्ते दोस्तों, वेलकूम टो अवाश चनल, आज हम ने लाएं आप लोंके मुली, मरला मुली के पराथे नए, मुली के बड़े आज रहें आप इसको सब मेंखा सकते हैं, लाँच मेंखा सकते हैं, दिनर में, नाट में, सभी के साथ खासकों बोद हेल्दी भी है आए दोस्त बनाते हूं और इसका मजा रेते आप इस चैनल पे नए है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और गेंटी जुरू दबाए ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले नए नए रेसिपिकिल और हमारे वीडियो के एक लाइक और स मुली लिए हैं चिलका निकाल कर साफ करके मुली लिए हैं अब इसको ग्रेटेट करते हैं देखिए हम यहाँ पर ग्रेटेट कर रहे हैं आप इसी तर ग्रेटेट कर लिए मुली को ग्रेटेट करने से देखिए ऐसा दिखता है मुली हमारे ग्रेटेट हो चुका है मूली को आप चाहे तो स्टेनर से स्टेन कर सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर हातों से मूली को निचोड रहे हैं इसका पानी निकाल रहे हैं अच्छे से निचोड कर इसको सपरेट कीजिए इसी तरह हम बाकी मूली को पानी निकाल कर इसे निचोड लेते हैं देखिए स्टेन किय प्रेडी है अब यह मूली के गांड को थोड़ा हातों से खोल लेते हैं ताकि सब मसाला घुल मिल जाए इसलिए हम यहां पर गांड को खोल रहे हैं कुछ चाप किया हुआ हरी मिर्ची लिये हैं वन टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर वन टेबल स्पून चिकेन मसाला वन टेबल स्पून गरम मसाला टू फट काली मिर्ची पाउडर वन टेबल स्पून चाट मसाला चुप किया हुआ लेसुन चुप किया हुआ पियास चुप किया हुआ फ्रेज धनिया बेशन वान टेबल स्पून राइस फ्लॉर त्री टेबल स्पून अब यह सब को अच्छा से मिक्स कर लेते हैं हमें बेशन को थोड़ा कम देना है rice floor को ज़्यादा देना है हम यहाँ पर rice floor हमारा hero है हम यह सब को अच्छे से mix कर लेते हैं हमें यह सब को अच्छे से हातों से मिला लेते हैं देखिए हमारा अच्छे से batter को ready कर लिये हैं आप इसमें 1 tablespoon नमक डालेंगे हाप lemon का juice डालेंगे नमक डालने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी निकलता है इसलिए हम consistency make up करने के लिए यहाँ पर rice का floor 2 tablespoon दे रहे हैं अब यह सब को अच्छे से mix कर लेते हैं हम पहले नमक डालते हैं तो मूली से पानी निकलता है इसलिए हम यहाँ पर last में नमक को डाले उसको make up करने के लिए हम rice का floor डाले फिर spirit यह से गोल गोल गांट बना कर अब इसको दोनों हातों से प्रेस करेंगे देखिए दोनों हातों से हमें इसी तरह दीरे दीरे प्रेस करना है हमारा थोड़ा थोड़ा हो रहा है बनाते समय हमें अच्छे से चेक करना है ताकि उसके बेड़े के साइट से नहीं फटना चाहिए देखिए हमारा बेड़े अब रेड़ी है इसी तरह हम बाकी बेड़े को भी बना लेते है सेम प्रोसेस में झाल झाल देखिए हमारा बड़े सब रेड़ी है यह रहा लास्ट में छोटे से बड़े बड़े सब रेड़ी है देखिए हमारा तेल करम हो गए है अब इसमें बड़े को डालेंगे एक एक करकर सब बड़े को यहां पर डाल रहे है देखे कितने अच्छे से बबल बबल हो रहे हैं मतलब तेल अच्छे तरह से गरम हुआ है देखे हमारा पड़े का एक साइड हो गया है आप इसको पल्टेंगे आप यहाँ पर पल्लड दिये हम जो पहले डाले ते उसका थोड़ा ब्राउन हो गया है देखिए हमारा ब्राउन थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो रहा है आप इसको थोड़ा थोड़ा उपर निच्चे से पलतेंगे ताकि अच्छी तरह से बज़ जाए आप हमारे चैनल पे नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए देखिए एक साइट तो हो गया है आप इसको थोड़ा पलर देते हैं हमें ज्यादा ब्राउन नहीं करना है थोड़ा थोड़ा ब्राउन करना है नहीं तो जल जाएगा देखिए हमारा बड़े अब रेड़ी है आप इसको प्लेट में निकाल लेते हैं बाकी बड़े को भी न मुली के बड़े अब्रेडीithe आए दोस्तों खाते हैं बहुत टेस्टीहे देखिये हमar hai देक्टीहे हमारा बड़े अब्रेडी है अप इसको क्लाइख और से gemaakt और वन्यां नज्यायोगे चट्नी इक घो सबस्क्राइब है उसके साथ और हमारे वीडियो को एक लाइक और सेयर कीजिए नए नए रेसिपी जानने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू जोस्तों पर वाचिंग आप इस चैनल पर नए है तो सबसे बहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और केंटी जुरू दबाए ताकि बहला नोटि